तो दोस्तों स्वागत है आप सबका फिर से एक बार Game Tag channel में। तो फ्रेंड्स अभी आप लोग जैसा कि ये सामने Mountain देख रहे हो, तो आज मैं ये करूँगा कि इस Mountain के ऊपर जाऊँगा और ऊपर से ये देखूँगा कि आखिरकार ऊपर से देखने में मुझे अपना village कैसा लगता है। तो फ्रेंड्स वहाँ मैं जाता हूँ फ्रेंड्स और आप सबको भी दिखाता हूँ। अभी फ्रेंड्स आप लोग जैसा कि देख रहे हो मेरे बगल में ये मेरा डॉग है जो मेरे साथ हमेशा रहता है, यानी कि मुझे थोड़ा क्रीपर और ज़ॉम्बी से प्रोटेक्ट करता है। तो जब मेरे पास क्रीपर और ज़ॉम्बी आते हैं तो मैं इसे खोल देता हूँ, बाकी टाइम में ये इसके अंदर मैं इसे रखता हूँ। तो अभी फ्रेंड्स यहाँ पे मैं आप सबको एक बात और बता दूँ कि अभी मैंने जस्ट ही यानी कि जल्दी में ही अपना लेदर सूट बना लिया है, जैसे कि आप सब लोग देख रहे हो। और फ्रेंड्स उतना ऊपर जाना है मुझे तो कोई भी रास्ते में मिल सकता है, यानी कि जैसे कि आप सब लोग जानते ही हो ज़ॉम्बी लोग तो रात में ही आते हैं, लेकिन उसके बीच में मुझे अगर कहीं क्रीपर मिल गया तो थोड़ा उससे मेरी एक दो सेकंड की फ़ाइट हो जाएगी, नहीं तो भाई वो तो सीधा बम जैसा फुट के ही अपना रूप दिखा देता है कि आखिरकार तुम्हें दोबारा रिस्पॉन ही होना है। तो फ्रेंड्स थोड़ा क्रीपर से बचने के लिए और ज़ॉम्बी से भी बचने के लिए अभी मैंने जल्दी में ही अपना ये लेदर सूट बना लिया है। और फ्रेंड्स मैं आप सबको एक बात और बता दूं कि मेरे नियर यानी village के जस्ट एकदम बगल में ये एक गुफा है, उसके अंदर मैं ये पहाड़ से आने के बाद यानी कि Mountain से जब मैं उधर से आ जाऊंगा तो उसके अंदर जाऊंगा। तो वहाँ का भी आप सबको अगर वीडियो देखना है तो कंटिन्यू वीडियो पे बने रहें। और फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। तो अभी मैं चलता हूँ कंटिन्यू। तो अभी मुझे दिख रहा है लामा, इसके पास ज़रा चलता हूँ, देखता हूँ भाई ये क्या मुझे अपने ऊपर बैठने देता है कि नहीं। तो अभी मैं चलता हूँ इसके पास, देखता हूँ। ओ या ओ अभी मैं बैठ रहा हूँ ज़रा फ्रेंड्स इसके पास। ओ वाह फ्रेंड्स अभी मैं देख रहे हो जैसे कि आप सब लोग, ये मुझे दिल भी दे दिया, वाह। तो फ्रेंड्स अभी आप लोग जैसे कि देख रहे हो अभी मैं लामा के ऊपर बैठ के ये सैर कर रहा हूँ। अभी मैं जैसे इसके पास आया उसके ऊपर बैठ गया और ये मुझे दिल भी दे दिया, तो मज़ा आ गया फ्रेंड्स। लेकिन अभी हम लोग क्या करेंगे, अभी मैं यहाँ से चलता हूँ, नहीं तो मेरा टाइम वेस्ट हो जाएगा, मैं बराबर टाइम पे घर पे नहीं जा पाऊँगा, शाम भी हो जाएगी। तो अभी मैं चलता हूँ यहाँ से आगे। तो अभी फ्रेंड्स आप लोग जैसा कि देख रहे थे एकदम मज़ा आ गया लामा के ऊपर बैठने पे। और फ्रेंड्स अभी मैं जा रहा हूँ सामने तो सिप दिख रहा है, तो ज़रा इसे मार लेता हूँ, एचपी भी मिल जाएगा और खाना भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे अभी तीन तीन सिप थी तो मार लेता हूँ मैं इन्हें जल्दी जल्दी। और फिर फ्रेंड्स सीधा मैं बढ़ता हूँ अपने Mountain की तरफ। तो अभी मैं चलता हूँ, इसे भी मार लेता हूँ ज़रा, आप सबको Mountain के पास पहुँचने के बाद दिखाता हूँ। तो अभी फ्रेंड्स आप लोग जैसा कि देख रहे हो मैं Mountain के पास आ गया हूँ। और फ्रेंड्स आप लोग ज़रा एक चीज़ और नोटिस करो, यहाँ पे बगल में एक छोटी सी गुफा भी है, वहाँ मैं नहीं जाऊँगा, चिकन डिनर नहीं बनना है मेरे को ज़ॉम्बीज और क्रीपर का। तो अभी फ्रेंड्स आप लोग जैसा कि देख रहे हो यहाँ पे एक अच्छी बात यह है कि यहाँ पे मैं जैसे ही आया यहाँ पे सीढ़ी टाइप का यानी कि रास्ता बना है, तो अभी मैं इसके ऊपर सावधानी से चल रहा हूँ और एकदम आराम से जा रहा हूँ। अगर थोड़ा भी इधर उधर हुआ फ्रेंड्स तो मैं सीधा नीचे जाऊँगा और फिर हो गया डेड, डेड ही हो जाऊँगा। तो अभी फ्रेंड्स आ गया हूँ मैं ऊपर और दिखाता हूँ आप सबको यहाँ से नज़ारा।
ओ माय गॉड फ्रेंड्स, आप लोग जैसा कि देख रहे हो, इससे पहले मैं यहाँ पे मैं एक बार भी नहीं आया था और आप लोग जैसा कि देख रहे हो कितना बढ़िया लग रहा है यहाँ से, एकदम एकदम ब्यूटीफुल नेचर, एकदम नेचुरली इतना मस्त लग रहा है फ्रेंड्स। इससे पहले मैं यहाँ पे कभी भी नहीं आया था और इतना बढ़िया लग रहा है यहाँ पे आके। आप लोग भी जैसा कि देख रहे हो, मज़ा आ गया मेरे को यहाँ पे आज आके। तो फ्रेंड्स थोड़ा मैं आप सबको फ्रंट से भी दिखा देता हूँ कि आखिरकार मैं कैसा यहाँ पे दिख रहा हूँ यहाँ पे आके। तो फ्रेंड्स अभी आप लोग जैसा कि देख रहे हो इतना मस्त मुझे यहाँ पे आके लग रहा है। आप लोग भी जैसा कि देख रहे हो कि मैं आप सबको बता नहीं सकता। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि फ्रेंड्स आप सबको ये प्लेस कैसी लगी। मैं इतना ऊपर आप सबके लिए यहाँ पे आया क्योंकि आप सबको मैं दिखाना चाहता कि आखिरकार कैसा मुझे पॉइंट ऑफ व्यू मिलता है अपने विलेज का। तो अभी फ्रेंड्स आप लोग जैसा कि देख रहे हो शाम हो रही है, तो मैं जा रहा हूँ अब सीधा अपने घर पे। सो अभी फ्रेंड्स मैं Mountain से नीचे कल आ गया था। अभी मैं पूरी तैयारी के साथ लावा बकेट यानी कि सब कुछ लेके जा रहा हूँ इस सामने वाली गुफा में, जैसा कि आप सबको मैं कल बताया था। अभी फ्रेंड्स मैं इस गुफा में एक भी बार गया नहीं हूँ, मुझे नहीं पता कि आखिरकार अंदर कौन है या नहीं, क्रीपर है या नहीं। तो अभी मैं जाता हूँ इसके अंदर। और फ्रेंड्स आप सबको मैं एक बात और बता दूँ कि थोड़ा मेरी ये जो हार्ट बीट होती है, धड़कनें धक धक करने लगती है जब मैं खास कर की किसी गुफा के अंदर जाता हूँ। तो अभी फ्रेंड्स मैं आप सबको एक बात और बता दूँ कि अगर मैं इस गेम के अंदर डरूंगा तो नहीं खेल पाऊँगा बिल्कुल भी। तो अभी मैं बिना डरे बिंदास जा रहा हूँ इस गुफा के अंदर, हर जगह ये मसाल लगाते हुए। और मुझे एक दो जगह दिख गए हैं आयरन के ब्लॉक्स। तो अभी मैं जाता हूँ ज़रा और अंदर, अंधेरा एकदम थोड़ा तो फट रही है, क्या बताऊँ मैं आप सबको, लेकिन अंदर जाऊँगा। स्वेट में निकाल लिया हूँ फ्रेंड्स। अभी आप लोग जैसा कि देख रहे हो अभी अंदर है भाई, टॉर्च निकाल तू। तो अभी मैं टॉर्च लगाता हूँ यहाँ पे अंदर। भाई अंदर लगता है बहुत रास्ता है, गुफिया लगता है यहाँ पे। तो अभी मैं कंटिन्यू करता हूँ। चलो अंदर और भाई गुफा एकदम, यहाँ भी टॉर्च लगा और चलो अंदर बंद हो जाए तो बढ़िया है, मज़ा आ जाएगा, अंदर नहीं जाना पड़ेगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स मैं आप सबको क्या बताऊँ कितनी मेरी फटती है। ओ भाई मज़ा आ गया। ये क्या फ्रेंड्स आप सब जैसे कि देख रहे थे, अभी मैं यही मना रहा था कि आखिरकार ये अंदर गुफा ख़त्म हो जाए, तो फाइनली ये गुफा ख़त्म हो गई है। तो मेरे को जहाँ जहाँ पे आयरन के ब्लॉक्स दिखे थे तो मैं वहाँ पे मसाल लगा देता हूँ। और सारी माइनिंग करने के बाद मैं फ्रेंड्स आप सबको बताऊंगा कि आखिरकार मुझे कितने आयरन के ब्लॉक्स यहाँ से गेन हुए यानी कि मिले हैं। तो अभी मैं चलता हूँ ज़रा बाहर, रास्ता भी बना देता हूँ क्योंकि अभी कोई डर नहीं है मेरे को। यहाँ पे मैं हर जगह मसाल लगा चुका हूँ। तो अभी मैं बाहर इसलिए आया हूँ फ्रेंड्स कि चेक करने की कहीं शाम तो नहीं हो गई है, नहीं तो फिर मेरी तो एकदम पेटी बनी जाएगी यहाँ पे। तो अभी फ्रेंड्स मैं फिर से एक बार गुफा के अंदर आ चुका हूँ। अभी मेरा थोड़ा खाना भी काम है तो मैं एक चिकन खा लेता हूँ, थोड़ा हेल्थ आ जाएगी। तो अभी मैं यहाँ से जल्दी जल्दी सारी माइनिंग कर लेता हूँ। उसके बाद मैं आप सबको दिखाता हूँ फ्रेंड्स कि मेरे को कितने आयरन ब्लॉक्स यहाँ से मिले हैं।
सो फ्रेंड्स अभी आप लोग जैसा कि देख रहे हो मैंने सारी माइनिंग कर ली है, जितने भी आयरन के ब्लॉक्स थे मैंने सारे एक एक करके माइनिंग कर लिए, मैंने ले लिए हैं। मैं चलता हूँ बाहर। ये क्या मेरे सामने तो ये बफेलो, इसे मार लेता हूँ, खाना मिल जाएगा ज़रा लेदर। तो लेदर अभी मैं इसे लेता हूँ, मार लेता हूँ, स्वैड में लिया हूँ हाथ पे। अरे भाग कहाँ रहा है, रुक रुक। चलो लेदर नहीं मिला है, एक्सपी मिल गया और खाना मिल गया, चलो इतना ही काफ़ी है मेरे लिए। सो फ्रेंड्स अभी आप लोग जैसा कि देख रहे हो मेरे बगल में ये छोटा सा फार्म है जिसके अंदर कैरेट और भी कुछ बगल में है। ये मेरे विलेजर जो थे यहाँ पे, अभी तो लोग यहाँ पे नहीं है, ज़ॉम्बी लोग उनको मार दिए हैं पूरा अच्छे तरीके से, तो उनकी एकदम ही पॉपुलेशन है ही नहीं, ख़त्म, जीरो। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर कर दे फ्रेंड्स को, ताकि वो लोग भी ये वीडियो देख पाए। और फ्रेंड्स आप लोग जैसा कि देख रहे हो ये मेरे बगल में जो डॉग है ये मेरा इतना सपोर्ट करता है कि क्या बताऊँ फ्रेंड्स। तो मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो में।